नमस्कार दोस्तों, जी न्यूज़ के पांच एक्सपर्ट जो कि टीवी शोज पर आकर लोगों को stock market के टिप्स रिकमेंड किया करते थे, जो कि सोशल मीडिया के इन्फ्लुएंसर भी थे, उनके खिलाफ SEBI ने इन्वेस्टिगेशन की और सात करोड़ इकतालीस लाख रुपए की पेनल्टी लगा दी। ये पांच social media expert Kiran Jadhav, Ashish Kelkar, Himanshu Gupta, Mudit Goyal, Simi Bhaumik, ये लोग यूट्यूब और ट्विटर के माध्यम से लोगों के साथ जुड़े हुए थे। Kiran Jadhav और Ashish Kelkar पुणे में कंपनी चला रहे थे और लोगों को stock market की एजुकेशन प्रोवाइड करते थे। Himanshu Gupta और Mudit Goyal अलग-अलग ब्रोकर के साथ काम कर रहे थे और Simi Bhaumik एक SEBI रजिस्टर्ड रिसर्च एनालिसिस थी। और इन सबके उस टीवी चैनल पे अलग-अलग शोज आते थे। नाम मैं आपको बता देता हूँ, Kiran Ka Kamal जिसमें किरण एंड आशीष आया करते थे, Hitman Himanshu, मुदित के मुनाफे और सिमी के नॉन स्टॉप शेयर्स। इकतीस दिसंबर से एक फरवरी दो हज़ार बाईस ये पांचों लोग टिप्स एंड रिकमेंडेशन प्रोवाइड करते थे और ये टिप्स टीवी पे बताने से कुछ समय पहले ही व्हाट्सएप और टेलीग्राम के माध्यम से कुछ अलग-अलग लोगों को शेयर कर दी जाती थी, जिसके कारण वो लोग अपनी पोजीशन बना लेते थे। और जैसे ही इन टिप को टीवी शोज पे शेयर किया जाता था, उसके कुछ ही मिनटों बाद उसमें से ज्यादातर पोजीशन को एग्जिट कर दिया जाता था और एक अच्छा प्रॉफिट बना लिया जाता था। Simple. For example, A share को सौ रुपए पे खरीद लीजिए, क्योंकि मेरे हिसाब से ये शेयर डेढ़ सौ रुपए तक जाएगा, क्योंकि अब वो टीवी चैनल एक बहुत बड़ा न्यूज चैनल है और लाखों लोग उसको देखते हैं, तो आप समझ सकते हैं कि उसमें से कुछ हजार लोग अपनी पोजीशन जरूर बनाएंगे, क्योंकि टीवी चैनल पे लोगों को भरोसा होता है और वो अच्छे वॉल्यूम के साथ उस स्टॉक में एंट्री करेंगे। और उसमें एक टारगेट प्राइस भी दिया जाता था कि सौ रुपए का स्टॉक डेढ़ सौ रुपए तक जाएगा और उसी स्टॉक में कुछ मिनट पहले मैंने हैवी पोजीशन ऑलरेडी बना रखी है एक थर्ड पर्सन के थ्रू। टीवी पे वो टिप देते ही कुछ लोग उस स्टॉक में अपनी पोजीशन बनाएंगे, वॉल्यूम बढ़ेगा, प्राइस बढ़ेगा और मेरा प्रॉफिट हो जाएगा। और जैसे ही वो स्टॉक सौ का एक सौ बीस, एक सौ पच्चीस, एक सौ तीस होगा, मैं एग्जिट कर लूंगा। अब लोगों का प्रॉफिट हो या ना हो, बट मेरा अच्छा खासा प्रॉफिट बन जाता है। और इसी तरीके से ये पांच लोग जो कि सोशल मीडिया experts बनके SEBI रजिस्टर्ड लाइसेंस लेकर ये काम कर रहे थे, और तो और ये जुड़े हुए थे एक और शख्स के साथ जिसका नाम था निर्मल कुमार सोनी। और ये पांचों एक्सपर्ट जब भी कोई टिप देने के लिए टीवी पे शो करते थे, उसके ठीक पहले ये टिप इन साहब के पास पहुंच जाती थी। सिंपल। और ये पोजीशन बनाते थे और टीवी पे ये टिप्स रिकमेंड होते ही कुछ मिनटों बाद अच्छा खासा प्रॉफिट के साथ एग्जिट। SEBI के इन्वेस्टिगेशन के दौरान Simi Bhaumik से ये पूछा गया कि आप निर्मल सोनी को कैसे जानते हो, तो उन्होंने बताया कि वो पहले उनके क्लाइंट थे, हमारा एक मंथ का सब्सक्रिप्शन प्लान उन्होंने लिया था और उसी दौरान उन्होंने मुझे कांटेक्ट किया और fifty fifty percent profit sharing model पे काम करने के लिए ऑफर किया। बस उनको जो टिप मैं टीवी चैनल पे देने वाली हूँ उसके कुछ मिनट पहले व्हाट्सएप पे शेयर करना था। और उन्होंने इन्वेस्टिगेशन के दौरान ये कबूल किया कि उन्होंने निर्मल कुमार सोनी से पिछहत्तर लाख रुपए ले चुकी हूँ और एक करोड़ रुपए आना अभी बाकी है। और पिछहत्तर लाख रुपए की पेमेंट उन्होंने तीन बार में ली थी कैश में। मीटिंग पॉइंट उनका कोलकाता में हल्दीराम्स में होता था। Kiran Jadhav और Ashish Kelkar की मुलाकात पुणे में ही हो चुकी थी और ये सब सेटिंग इन मीटिंग पॉइंट के दौरान ही हुई थी। और बचे हुए दो शख्स, Himanshu Gupta और Mudit Goyal की बातचीत भी उन्हीं दोनों ने करवाई थी। और बस बन गया गैंग। अब क्या चाहिए? अब चाहिए था बहुत सारे डीमेट अकाउंट्स जहां पे ट्रेड प्लेस की जाए, क्योंकि एक ही डीमेट अकाउंट पे ट्रेड करेंगे तो शक भी हो सकता है। तो उसी शक को दूर करने के चक्कर में कुछ कंपनी के नाम पर ट्रेडिंग अकाउंट ओपन किए गए और उनमें कैश ट्रांसफर किया गया, नए नए लोगों को जोड़ा गया और पूरा नेटवर्क सेट करने के बाद 10 से 11 महीने में एक हजार सैतालीस इंस्टेंट्स हुए और ट्रेड करके सात करोड़ इकतालीस लाख उनतीस हजार छह सौ अड़तालीस रुपए छाप लिए। अब प्लानिंग तो समझ ली, अब रियल में ये लोग कैसे करते थे उसको समझ लेते हैं। डेट थी 2 सितंबर 2022, टाइम दो बज के पंद्रह मिनट। टीवी पे Kiran का क्या था? हाँ, Kiran Ka Kamal. तो कमाल ये किया गया कि इंडिया मार्ट का शेयर छियालीस सौ रुपए की कॉल बाय कर लीजिए, एंट्री प्राइस है दो सौ नब्बे रुपए, टारगेट प्राइस है 580 से लेकर छह सौ रुपए, स्टॉप लॉस रहेगा 240। और ये वाली टिप वो निर्मल सोनी को पहले ही दे चुके थे और उन्होंने पोजीशन बना रखी थी। और जैसे ही वो टिप टीवी पर प्रोवाइड की गई, इसमें बारह दशमलव चौसठ परसेंट वेरिएशन आया और टिप प्रोवाइड करने के 15 मिनट बाद ही ये वेरिएशन 5% तक रहा। और टिप देने से पहले वॉल्यूम था 2411 और जैसे ही वो टिप दी गई उसके 2 मिनट के अंदर ही वो वॉल्यूम पहुंच गया छत्तीस हजार तीन सौ रुपए और 15 मिनट तक 14,540 तक रहा। मतलब Kiran के कहने पर सोनी ने पोजीशन ऑलरेडी बना रखी थी और 2-3 मिनट होल्ड करने के बाद एग्जिट मार देते तो एक तगड़ा प्रॉफिट बनाया जा सकता था और बनाया भी। Simi Bhaumik ना सिर्फ निर्मल सोनी बल्कि अपने पति पार्थ सारथी धार को भी ये टिप मैसेज के जरिए प्रोवाइड करती थी। मीम लगाऊं या फिर काम चला लोगे? अब वो बाबूजी भी पोजीशन बनाए जा रहे थे, रिटेल इन्वेस्टर का नुकसान करवाए जा रहे थे और रियलिटी में नुकसान होना भी चाहिए और आगे भी होता रहेगा। यूं ही सोशल मीडिया और टीवी शोज के कहने पर आप बिना सोचे समझे किसी भी शेयर मार्केट में पोजीशन बनाते हो या फिर आगे भी बनाने वाले हो तो। अब वापस आ जाते हैं टॉपिक पर। तो जैसा कि मैंने शुरू में ही आपको बताया था कि Simi Bhaumik एक SEBI रजिस्टर्ड रिसर्च एनालिसिस है और कोई भी आरए जब आपको टिप प्रोवाइड करती है तो उसके 30 दिन पहले या 5 दिन बाद ना तो उसके घर वाले ना उसके रिश्तेदार उस स्टॉक में कोई पोजीशन नहीं बना सकते। लेकिन इस केस में तो पोजीशन उसके हस्बैंड ही बना रहे थे। तो जब SEBI ने कैलकुलेट किया कि जब भी ये गैंग टीवी पे टिप प्रोवाइड करती थी तो उनके साथ मिलकर निर्मल सोनी ने कितना छापा, तो ये अमाउंट था चार लाख तिरालीस हजार नौ सौ पिछहत्तर रुपए। अब जिन लोगों को ये कम लग रहा है कि नाम बड़े और दर्शन छोटे, तो वेट, मैंने बताया था कि कंपनी अकाउंट खोले गए थे और निर्मल कुमार सोनी एक शातिर आदमी थे, खुद के अकाउंट पे कम ही हाथ रखा हुआ था। मनन शेयरकॉम प्राइवेट लिमिटेड जो कि उन्हीं की कंपनी थी और उससे कमाया गया है एक करोड़ पैंतालीस लाख एक हजार तीन सौ छत्तीस रुपए। और इस बार ये लोग आपको निराश नहीं करेंगे अपनी जेब भरने के लिए, तो कैलकुलेटर निकाल लो क्योंकि जरूरत पड़ सकती है। सेकंड, सार कमोडिटीज चार करोड़ सैंतीस लाख सत्तावन हजार छह सौ संतानवे रुपए। थर्ड, कन्हैया ट्रेडिंग कंपनी एक करोड़ दस लाख इकतालीस हजार नौ सौ उनासी रुपए। और लास्ट में जो SEBI रजिस्टर्ड आरए थी Simi Bhaumik, जो कि अपने हस्बैंड को टिप दिया करती थी, पार्थ सारथी धार, तिरपन लाख चौरासी हजार छह सौ रुपए। अब जो टोटल अमाउंट आया होगा सात करोड़ इकतालीस लाख उनतीस हजार छह सौ अड़तालीस रुपए। एक मिनट, अभी बाकी है। SEBI ने एक एंट्री मॉडम निकाला है और कहा है अभी के लिए जितना भी अनलॉफुल तरीके से कमाया है सारा वापस करो। हम आपको एक नोटिस भी देते हैं जिसमें आप हमें ये बताएंगे कि आपके ऊपर हम कड़ी से कड़ी कार्रवाई क्यों ना करें और साथ में ही इतना अमाउंट आपसे और क्यों ना ले, और इसमें से जो भी SEBI रजिस्टर्ड रिसर्च एनालिसिस है उसका लाइसेंस क्यों ना कैंसिल किया जाए, और साथ में आप सबको stock market में फिक्स्ड पीरियड के लिए बैन क्यों ना करें। इसका आंसर आप दें और उसी बिहाफ पे अगली कार्रवाई की जाएगी। तो ये एक और अवेयरनेस वीडियो थी ट्रेड टॉक्स की तरफ से। तो SEBI के रजिस्टर्ड आईए और आरए किस तरीके से काम कर सकते हैं उसके ऊपर एक प्रॉपर वीडियो बनाई हुई है, आप इसको भी देख सकते हैं। Take care.